मंदिर से कथा सुनकर घर लौट रही सत्रह वर्षीय नाबालिग से दो युवकों ने की छेड़छाड़। shivpuri जिले के अमोला थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले कोंडर गांव की रहने वाली एक सत्रह वर्षीय नाबालिग के साथ अश्लील छेड़छाड़ का मामला सामने आया है। किशोरी ने बताया है कि उसके साथ गांव के ही दो युवकों ने उस समय अश्लील छेड़छाड़ कर दी जब वह मंदिर से कथा सुनकर अपने घर लौट रही थी। किशोरी ने इसकी शिकायत अपने स्वजनों के साथ पुलिस थाने में दर्ज कराई, लेकिन पुलिस ने केवल एक युवक के खिलाफ छेड़छाड़ की जगह रास्ते से निकलने को लेकर गाली गलौज करने का आवेदन लिखकर उस थाने से चलता कर दिया उसे थाने से चलता कर दिया। पुलिस द्वारा कार्यवाही नहीं किए जाने से परेशान किशोरी ने इसकी शिकायत मंगलवार को एसपी ऑफिस में दर्ज कराई और पुलिस से कार्यवाही की मांग की है। जानकारी के अनुसार कोंडर गांव की रहने वाली सत्रह वर्षीय नाबालिग लड़की ने बताया कि वह सोमवार को गांव के मंदिर में हो रही भागवत कथा को सुनकर अपने घर लौट रही थी, तभी उसके साथ गांव के कुलदीप और देवेंद्र ने अश्लील छेड़छाड़ कर गाली गलौज कर दी। पीड़िता ने बताया कि उससे पहले भी उसके साथ गांव के चार लोग लड़कों ने अश्लील छेड़छाड़ की, लेकिन दोनों ही मामलों में पुलिस ने कोई कार्यवाही नहीं की है। पीड़िता ने पुलिस अधीक्षक कार्यालय में आवेदन देकर कार्यवाही की मांग की है।
कहाँ से आई हो आप?
और से
कौन से थाने में आता है ये?
आमोल।
अच्छा क्या समस्या लेके आई हो यहाँ?
यहाँ ये समस्या लेके आई हूँ मेरे साथ छेड़खानी हुई है सर।
कब हुई है?
कल
किस किस ने की है?
कुलदीप और बान नाम देवेंद्र।
अच्छा इसकी रिपोर्ट की है आपने थाने में?
हाँ कल की थी मगर उनने कोई सुनवाई नहीं की। लिख के वैसे ही भेज दी और कहा थे बोल दिया कल आएँगे परसों आएँगे नामुड़े बना देते हैं।
अच्छा इससे पहले भी आपके साथ छेड़छाड़ हुई थी?
हाँ वो भी चार लोगों ने पहले की थी।
तो उसमें कोई कार्रवाई हुई है?
उसमें नहीं हुई कुछ कार्रवाई। और फिर जे दो लोगों दोनों लोगों ने फिर की उनके साथ उनके मिल के हाँ हाँ
अच्छा ये भी उन्हीं के दोस्त हैं, उन्हीं के कहने पे की है इन्होंने भी।
हाँ उनने भी उन्हीं के कहने पे की।
अब आप क्या चाहती हो?
अब मैं ये चाहती हूँ मुझे इंसाफ नहीं मिल रहा सर मैं चार पाँच बार आ गई हूँ।